Hello friends, हमारे YouTube channel Beauty Secrets in Hindi में आपका बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि आप अपने मुहासों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं, उनको कैसे दूर कर सकते हैं। उनको जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहें और प्लीज़ हमारे channel Beauty Secrets in Hindi को Subscribe करें। उसके लिए आपको इस वीडियो के नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करना है। अगर एक बार भी किसी के साथ पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है तो इसको दूर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप मुहासों को कैसे दूर करें। तो चलो फ्रेंड्स, जानते हैं how to remove pimples at home naturally. Tip number one, अगर आप अपने घर पर शहद का उपयोग करते हैं तो शहद का उपयोग आप अपने मुहासों को दूर करने में भी कर सकते हैं। शहद एक ऐसा प्रोडक्ट है जो मुहासों पर जल्दी असर करता है। आप शहद में रूही के फोहे डुबोकर अपनी मुहासों वाली त्वचा पर लगाएं और उसका आधे घंटे तक सूखने का इंतज़ार करें। सूखने पर अगर इसको गुनगुने पानी से धोएंगे तो जल्द असर दिखाई देगा। टिप नंबर टू, नींबू आपकी त्वचा के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। नींबू में विटामिन सी पाया जाता है, इसलिए इससे मुहासे जल्दी सूख जाते हैं। मुहासों को दूर करने के लिए केवल ताज़े नींबू के रस का इस्तेमाल करें। बंद बोतल के नींबू के रस में केमिकल पाए जाते हैं जो त्वचा को नुकसान पहुंचाते हैं। टिप नंबर थ्री, मुहासों वाली त्वचा पर भाप देने से हमारी त्वचा के रोमछिद्र खुल जाते हैं। इससे हमारी त्वचा को सांस लेने में आसानी होती है। यह एक इफ़ेक्टिव प्रोसेस है जिससे हमारी त्वचा की सारी गंदगी बाहर आ जाती है। इसके लिए आप कोई एक बड़ा बर्तन लें और उसमें पानी को उबालें। पानी उबल जाने पर उस बर्तन को अपने चेहरे के सामने रखें जिससे भाप आपके चेहरे पर आए। अब आप अपने चेहरे को गुनगुने पानी से वॉश करें और किसी तेल मुक्त मॉइस्चराइज़र को अपनी त्वचा पर लगाएं। ऐसा रोज करने से आपके मुहासे कम हो जाएंगे। दोस्तों, इन टिप्स को यूज़ करें और हमारी इस वीडियो को लाइक और facebook, whatsapp, twitter और google plus पर शेयर करें। और कोई क्वेश्चन पूछने के लिए या अपने फीडबैक देने के लिए आप कमेंट्स कर सकते हैं। And don't forget to subscribe our channel Beauty Secrets in Hindi. Thank you.